नमस्कार, मैं हूँ एस्ट्रो वास्तु एक्सपर्ट Savvy Singh और आप देख रहे हैं साधना एस्ट्रो। आपके लिए राशिफल लेके फिर से हम हाजिर हैं और आज हम बता रहे हैं कि अगर आपकी राशि कुंभ राशि यानी कि एक्वेरियस राशि बनती है, चाहे वो आपकी लग्न राशि हो या आपका मून जोडियाक हो, तो ऐसे में सितंबर का महीना आपके लिए क्या कुछ खास लेकर आ रहा है। राशिफल के माध्यम से आप पहले से ही सतर्क हो जाते हैं, आपको पहले से ही ज्ञात हो जाता है कि आपके लिए जो आने वाला समय है वो किस प्रकार का रहने वाला है, कहाँ पे उतार चढ़ाव का सामना आपको करना पड़ सकता है और ग्रहों के गोचर की जो परिस्थितियां हैं वो आपकी लाइफ को किस तरीके से इम्पैक्ट कर रही है। जहाँ पे चैलेंजेस का सामना आपको करना पड़ सकता है वहाँ पे पहले ही माइंडफुल रह के अगर हम अपने जो डिसीजंस हैं उनको थोड़ा सा स्मार्टली ले लेते हैं तो हमें अपनी लाइफ में ज़्यादा दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता है। और वही उपायों का सहारा अगर हम ले लेते हैं तो प्लैनेटरी पोजीशंस को भी हम काफ़ी हद तक अपने लिए फेवरेबल बना लेते हैं। अगर हम एक्वेरियस की बात करते हैं, कुंभ राशि की बात करते हैं, तो एक्वेरियस राशि में अभी फिलहाल शनिदेव जो है, जो आपकी खुद की राशि के स्वामी हैं, अपनी मूल त्रिकोण राशि में स्थित हैं, लेकिन वो वक्रीय चाल यानी कि रेट्रो मूवमेंट जो है वो कर रहे हैं और आपकी खुद की राशि में ही ये रेट्रो मूवमेंट जो है वो कर रहे हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं थोड़ी दिक्कतों का, थोड़ा सा डिले का सामना जो है वो आपको करना पड़ सकता है। और क्योंकि शनिदेव सबसे धीमी गति से चलने वाले प्लैनेट कंसिडर किए जाते हैं, तो इसी वजह से आपकी फिजिकल हेल्थ को डायरेक्टली वो इम्पैक्ट करते हैं। आपकी राशि को प्रभावित करने की वजह से आलस इस समय के दौरान आप में अधिक से ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। लेकिन इसके अलावा आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपकी पर्सनल लाइफ, आपकी हेल्थ पे किस तरीके का प्रभाव रहने वाला है ग्रहों की चाल का, उसको भी इन डिटेल हम समझते हैं। सबसे पहले अगर हम आपकी प्रोफेशनल लाइफ की बात करते हैं, आपके जॉब के भाव की बात करते हैं, तो वहाँ पे आपके जो सहकर्मी हैं, वहाँ पे जो आपके कोलीग्स हैं, जो सहयोगी हैं, वो आपको अच्छा सहयोग इस समय के दौरान दे सकते हैं। उनके हेल्प से आप काफ़ी अच्छी चीज़ें जो है इस समय के दौरान अपने जॉब जो फील्ड है, जॉब का जो क्षेत्र है, उसमें आप अचीव करने के लिए समर्थ हो पाएंगे। दूसरी चीज़ ये है कि अगर जॉब के लिए प्रमोशन आप चाह रहे थे कि कोई अच्छा आपको अपॉर्चुनिटी मिल जाए, तो उस अपॉर्चुनिटी का भी योग जो है वो स्ट्रांगली बन रहा है, तो प्रमोशन भी इस समय के दौरान मिल सकती है आपको, या किसी न किसी प्रकार की जो फ्रूटफुल चेंजेस हैं वो आपके जॉब के क्षेत्र में इस समय के दौरान आपको मिलती हुई नजर आ रही है। इसी के साथ अगर हम आपके दशम भाव की बात करते हैं, जो इंडिविजुअल बिजनेस ओनर्स की अगर हम बात करते हैं, तो वहाँ पे भी आपकी जो प्लानिंग होगी वो काफ़ी फ्रूटफुल और काफ़ी अच्छी इस समय के दौरान साबित होगी, जिसकी वजह से आप अपने लिए एज बिजनेस ओनर्स आप अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो अर्जित करने के लिए सक्षम होंगे इस समय के दौरान। तो ऑल ओवर अगर हम बात करते हैं तो प्रोफेशनल लाइफ में अच्छे चेंजेस जो हैं वो दिख रहे हैं, नज़र आ रहे हैं आप सभी के लिए।
मेहनत थोड़ी सी इस समय के दौरान अधिक करनी पड़ सकती है, वो आपको ख्याल रखना है। लेकिन अगर मेहनत करते रहेंगे तो उसका फल जो है वो अवश्य मिलेगा, क्योंकि शनि की रेट्रो मूवमेंट और उनकी जो तीसरी दृष्टि है वो डायरेक्टली आपके हार्डवर्क, आपके पराक्रम के भाव पे पड़ रही है। और शनिदेव लग्न में जब रेट्रो हो जाते हैं और शनिदेव क्योंकि सबसे धीमी गति से चलने वाले प्लैनेट हैं, तो उनकी रेट्रो मूवमेंट आलस बढ़ा देता है। तो आलस को साइड रख के अगर मेहनत पूरी तरीके से करते रहेंगे तो काफ़ी अच्छे चेंजेस जो हैं इस समय के दौरान मिलते हुए आपको नजर आ रहे हैं आपकी प्रोफेशनल लाइफ में। पैसे की अगर हम बात करते हैं, फाइनेंशियल गेन्स की अगर हम बात करते हैं, तो फाइनेंशियल स्थिति किस तरीके की रहने वाली है। लेन देन के मामले में थोड़ी सी नज़र रखने का आपको इस समय के दौरान प्रयास करना है, क्योंकि सेकंड हाउस धन का जो भाव है वहां पे राहु प्लेस्ड है और राहु का काम है हमेशा गुमराह करना, भटकाना और चीज़ों को डिले करवाना। इसी वजह से धन भाव में राहु की प्लेसमेंट, फंसा हुआ पैसा जो है वो वापसी आने में समय लग सकता है। किसी को पैसा देंगे तो पैसे की गड़बड़ी वो व्यक्ति कर सकता है आपके साथ पैसे को लेके, तो इस चीज़ को भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, सतर्क रहिएगा। हाँ, फैमिली के द्वारा आपको अच्छा इनकम का लाभ, अच्छे पैसे का लाभ इस समय के दौरान हो सकता है। स्पेशली कुटुंब के भाव से, आपकी मदर की फैमिली के भाव से आपको धन का लाभ इस समय हो सकता है। लेकिन आपकी खुद की हार्ड अर्न्ड इनकम जो है, मेहनत से कमाया हुआ जो आपका पैसा है, उसमें कुछ ऊंच नीच जो है वो कोई व्यक्ति करने का प्रयास कर सकता है आपके साथ। तो इस चीज को लेके थोड़ा सा कॉशियस, थोड़ा सा सतर्क रहने का प्रयास आपको करना पड़ेगा इस समय के दौरान। पैसा उधार देंगे किसी को तो वो वापसी लेने में आपको ज्यादा दिक्कतों का सामना इस समय करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य की अगर हम बात करते हैं, क्योंकि स्वास्थ्य सही तो सब कुछ सही। हेल्थ की अगर हम बात करते हैं आपके स्पेसिफिकली, तो लग्न में रेट्रो शनि है जो आपके आलस को इस समय के दौरान बढ़ा सकता है, लेकिन उसके अलावा कोई भी ऐसा अशुभ प्रभाव आपके लग्न पे नहीं पड़ता है, आपकी राशि पे नहीं पड़ता है। तो इस वजह से स्वास्थ्य में कोई ज़्यादा उतार चढ़ाव की जो परिस्थितियां हैं उसका सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। लेकिन शनिदेव की आलस बढ़ा देने की वजह से प्रोक्रेस्टिनेशन आप में बढ़ सकती है, जिसकी वजह से मानसिक तनाव हो सकता है, क्योंकि आप सोचेंगे कि मुझे ये काम करना है, लेकिन आपकी जो बॉडी है शारीरिक रूप से आप नहीं करेंगे उस काम को, तो इस वजह से आपको थोड़ा सा मानसिक तनाव की जो परिस्थितियां हैं वो बढ़ सकती हैं। लेकिन इसके अलावा एज सच कोई मेजर हेल्थ इश्यूज जो हैं वो इस समय के दौरान नहीं एस्केलेट होते हुए नजर आते हैं। रिलेशनशिप्स की अगर हम बात करते हैं, प्रेम संबंधों की अगर हम बात करते हैं, चाहे वो आपके परिवार के साथ हो या फिर आपके प्रेम संबंधों में हो, तो किस तरीके का ये जो समय है वो आपके लिए रहने वाला है।
इस महीने के दौरान आपको अपनी घर की लाइफ पे, अपनी फैमिली लाइफ पे, अपनी पर्सनल लाइफ पे थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता ज़्यादा है। काम को आप अपना महत्व दीजिए, लेकिन अपनी पर्सनल लाइफ को भी उतना ही महत्व देंगे। अपने पार्टनर के साथ या अपने फैमिली मेंबर्स के साथ भी अगर अच्छे से व्यवहार रखेंगे और अच्छे से टाइम स्पेंड करेंगे तो ये आपके लिए लॉन्ग टर्म में ज़्यादा फ्रूटफुल है। आपके रिलेशनशिप्स की जो मजबूती और स्टेबिलिटी है उसको बरकरार रखेगा। 16 तारीख तक अगर हम बात करते हैं तो सूर्य जो है वो डायरेक्टली शनि और सूर्य जो है वो एक दूसरे के ऑपोजिट हैं, तो एक दूसरे को दृष्टि दे रहे हैं। तो इस वजह से परिवार में कहीं ना कहीं कोई ऐसा स्पिरिचुअल या धार्मिक कार्यक्रम हो सकता है जिसकी वजह से फैमिली के सारे लोग जो हैं वो उसी में व्यस्त रहेंगे। लेकिन आपको भी प्रयास करना है कि आप अपनी अपनी प्रोफेशनल लाइफ को थोड़ा सा साइड रख के अपनी पर्सनल लाइफ में भी थोड़ा सा इनपुट अगर आप देंगे, इन सब चीज़ों में आप भी अपना सहयोग देंगे तो आपके जो संबंध है, आपके पारिवारिक रिश्ते जो हैं वो और ज़्यादा बेहतर होंगे। प्यार के मामले में, लव रिलेशनशिप्स के मामले में अगर हम बात करते हैं तो काफ़ी फ्रूटफुल ये जो समय है वो आपके लिए रहने वाला है। तो उस लिहाज से अच्छा समय आप व्यतीत करेंगे अपने पार्टनर के साथ। मंगल की प्लेसमेंट वहाँ पे आपके अंदर थोड़ा सा एक आक्रोश, थोड़ा सा एक तरीके से अग्रेशन जो है वो ला सकती है, उसको नियंत्रण में रखने का प्रयास करेंगे तो ऑल ओवर आपकी जो लव लाइफ है वो अच्छा रिजल्ट देते हुए इस समय के दौरान नजर आती है। तो इस प्रकार का जो राशिफल है वो ये कहता है आपकी राशि के बारे में स्पेसिफिकली अगर आपकी राशि कुंभ राशि बनती है तो कौन से एस्पेक्ट्स में चेंजेस और कौन से एस्पेक्ट्स में चैलेंजेस आपकी लाइफ में आ रहे हैं वो सब हमने आज की वीडियो में कवर किया। और अब बारी आ गई है बताने की कि कौन सी रेमेडीज़ हैं जो आपको करनी चाहिए, यानी कि कौन सा शुभ अंक, कौन सा शुभ रंग और साथ में एक खास महा उपाय जो आपको करना चाहिए सितंबर के महीने में, ताकि आप अपने लिए एज एन इंडिविजुअल इस महीने को और भी ज़्यादा बेहतर और भी ज़्यादा अच्छा जो है वो बना सकते हैं। सबसे पहले अगर हम आपके लिए शुभ अंक की बात करते हैं तो आपके लिए शुभ अंक आठ अंक रहने वाला है। एक पीस ऑफ पेपर पे काले आ, सुरमा से या फिर काले काजल से अगर आप इस अंक को लिख कर इस पीस ऑफ पेपर को अपने पास रखते हैं हमेशा, तो उसकी एनर्जीज आपके लिए काफ़ी अच्छा कार्य कर सकती हैं। शुभ रंग की अगर हम बात करते हैं तो डार्क ब्लू कलर जो है अगर उसको आप यूटिलाइज करते हैं तो वो भी काफ़ी ज़्यादा फ्रूटफुल आपके लिए साबित होगा। डार्क ब्लू कलर के कपड़े पहनना, डार्क ब्लू कलर के किसी छोटे से एलिमेंट को अपने वर्किंग टेबल पे या अपने बेडरूम में ऐड करना, या फिर उस कलर का एक छोटा सा पीस ऑफ क्लॉथ अपने बैग में कैरी करना, इस प्रकार से आप अलग-अलग तरीके से इस कलर की जो एनर्जी है उसको अपनी लाइफ का हिस्सा बना सकते हैं। सितंबर के महीने की अगर हम बात करते हैं, उपाय कौन सा है जो आपको इस समय के दौरान कर लेना चाहिए? आपको काली साबुत उड़द उड़द की जो दाल होती है वो लेने हैं, उसके सिर्फ आठ दाने गिन के लेने हैं और इसी के साथ में आपको थोड़ी सी पीली सरसों जो है वो भी लेनी है।
इन दोनों चीज़ों को आपको एक काले रंग के छोटी सी स्क्वायर का कपड़ा जो होता है उसमें बांध के एक पोटली सी बना लेनी है और इस पोटली को हमेशा आपको अपने पास रखना चाहिए। आपके कामों में जो भी अड़चने, जो भी ऑब्स्टिकल्स, जो भी दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ता है, इस रेमेडी से उन सभी चीज़ों को आप ओवरकम कर सकेंगे। तो इस प्रकार से अगर इस रेमेडी को आप करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फ्रूटफुल आपके लिए साबित होगा। ये जो उपाय हमने आपको बताया है, ये सितंबर के पहले शनिवार के दिन ये जो रेमेडी है वो आपको करनी चाहिए और इस पोटली को बना के आपको हमेशा अपने बैग में या हमेशा अपने पास जो है वो कैरी करना चाहिए। तो आशा करते हैं आपको आज की जो वीडियो है वो अच्छी लगी हो। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाइएगा और ऐसी बेनिफिशियल वीडियोस के साथ फिर से लौट कर आएंगे इसी चैनल पे। I am astro vastu expert Savvy Singh और आशा करते हैं आपका दिन शुभ रहे। नमस्कार।